एक शुभ घड़ी है ग्लोबल हेल्थ लिमिटेड के लिए, क्योंकि उनकी शानदार लिस्टिंग हुई, सब्सक्रिप्शन के आंकड़े भी काफ़ी अच्छे थे। और बातचीत करने के लिए कंपनी के सीएमडी डॉक्टर Naresh Trehan हमारे साथ हैं और साथ ही ग्रुप सीईओ Pankaj Sahni भी मेरे साथ जुड़ चुके हैं। डॉक्टर तेहरान, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you very much आज समय देने के लिए। पंकज जी, आपका भी बहुत शुक्रिया, thank you very much समय देने के लिए। और मैं आपको बधाई देना चाहता हूँ आपके शानदार कंपनी की लिस्टिंग की। सर, आज निवेशकों ने जो कॉन्फिडेंस आपने निवेशकों के ऊपर रखा और निवेशकों ने जो आपके ऊपर कॉन्फिडेंस रखा, ये दोनों को ही मैं बधाई दूंगा। और करीब 20% तक का रिटर्न तो ओपनिंग में ही मिल गया। डॉक्टर तेहरान, मैं इसी के साथ शुरू करूंगा। जब पिछली बार हमारी बातचीत हुई थी कि इस पैसे का जो आप जुटा रहे हैं, एक बार मेरे को वापस से बता पाएंगे कैसे कैसे किस किस रूप में खर्च करेंगे? अब तो फाइनली जुटा भी लिया, लिस्ट भी होगी कंपनी सर।
तो ये ये सवाल ऐसा है कि हमने जो 500 प्राइमरी लिया है उसको मेनली जो हमने ऑलरेडी आरएचपी में डिक्लेयर किया हुआ है कि उसमें से 375 करोड़ तो हमारी जो डेट को रिटायर करना है पूरा, क्योंकि हमारी नेट डेट जो है वो 300 के करीब है। तो एक तो वो हो, हो जाएगा, बाकी हमारी जो बैलेंस शीट है वो और भी मजबूत हो जाएगी। पर सबसे बड़ी बात यह है कि आज के दिन, क्योंकि हम हमारी जो जर्नी है वो एंड ऑफ 2009 से शुरू हुई थी एक हॉस्पिटल से गुरुग्राम में, और वो मेडिसिटी के माध्यम से हमने पांच अब हॉस्पिटल्स बनाए, क्योंकि हमारा लक्ष्य ये था कि जो हमने सफलता पाई गुरुग्राम में उस और जो हमने हम दुनिया ने रिकॉग्नाइज किया कि जो ये मॉडल था, जो मॉडल था कि सब स्पेशलिटीज, सबसे दुनिया के लेवल की स्पेशलिटीज एक ही प्लेटफॉर्म पे हो कि जब पेशेंट मेदांता आए तो उसका आउटकम जो है, क्योंकि सारे इकट्ठे मिलके उसको उसकी सेवा कर सकते हैं, उसको उसकी डिजीज को डील कर सकते हैं, कि उनका आउटकम बहुत अच्छा निकला। ये पब्लिक ने भी अप्रिशिएट किया, हमारे कॉलीग्स ने भी अप्रिशिएट किया। तो उसके माध्यम से आज के दिन पांच तो फंक्शनल हॉस्पिटल्स हैं, यूपी में लखनऊ में 1000 है, पटना में साढ़े छः सौ का है, रांची में है, इंदौर में है और नोएडा में कंस्ट्रक्शन शुरू हो गई है। तो इसीलिए ये जो हमारे में विश्वास दिखाया गया पेशेंट्स ने, जिसके माध्यम से ये हम इस इस मुकाम तक पहुंचे हैं, और आज के दिन इन्वेस्टर्स ने ही उसी तरह हमारे में विश्वास किया है। तो ये स्टोरी चलती जाएगी। और क्योंकि जो हमारा ये विश्वास है कि जैसे आज के दिन लास्ट दस सालों में छह हॉस्पिटल बन गए, इसी तरह हम वहीं ये स्टैंडर्ड ले जाएंगे जहां हमारी जरूरत है। तो ये बढ़ती जाएगी कहानी आने वाले टाइम में। और ये हम हमें ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि पेशेंट सेंटर पॉइंट है कि पेशेंट की जो ट्रीटमेंट सबसे उत्तम तरीके की हो और दूसरी तरीके, दूसरा है कि जितनी अफोर्डेबल कॉस्ट हो उतना अच्छा है। तो ये मॉडल काफी अच्छा एस्टैब्लिश हुआ, इसने हमें काफी रिटर्न दिया। इसी वजह से इन्वेस्टर्स ने भी हमने विश्वास करके हमारे को सपोर्ट दिया और इसी सिस्टम को उसी प्योरिटी से, उसी इंटेग्रिटी से, उसी पेशेंट सेंट्रिसिटी से हम बढ़ाते जाएँगे। और आने वाले टाइम में हमें ये, ये खुशी है कि हमारे साथ 3 लाख से ज्यादा इन्वेस्टर्स जुड़े हैं आज, जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी हम निभाएँगे।
जी डॉक्टर तेहरान, एक छोटा सा सवाल मेरे आपसे आया, उसके बाद फिर मैं पंकज से पूछूँगा एक सवाल। आ, फार्मेसी कारोबार ना आजकल हॉस्पिटल के साथ काफ़ी अटैच्ड है और काफ़ी सारे बड़े हॉस्पिटल चेन्स ने इसको एक सेपरेट बिजनेस के तौर पर एस्टेब्लिश भी किया और काफ़ी अच्छा रिटर्न भी दे रहा है, काफ़ी अच्छा बिजनेस जमता भी है। सर मैं एक बार आपसे भी पता करना चाहता हूँ, टिपिकली फार्मास्यूटिक फार्मा फार्मेसी बिजनेस को लेकर इस पे आपका कुछ प्लान है? आप कुछ इसको बड़े लेवल पे प्लान करना चाहते हैं? इसमें अब ऑफलाइन और ऑनलाइन फार्मेसी दोनों तरह के बिजनेस है, ऐसा कुछ आपके माइंड में, आपके आपके थॉट प्रोसेस में है सर?
तो OPD फार्मेसी जो हमारी थी उसको तो हमने ऑलरेडी एक सेपरेट सब्सिडरी में ले लिया है। अब इसकी डिटेल्स आपको पंकज जी दे सकते हैं ज्यादा डिटेल में। तो Pankaj, can you answer that?
जी, जैसे कि डॉक्टर साहब बता रहे थे, जो OPD फार्मेसी की जो सर्विसेज हैं मेदांता में, वो ऑलरेडी हम आगे बढ़ा रहे हैं। फाइनेंशियल ईयर 22 में करीब 50 करोड़ के आसपास की इनकी जो रेवेन्यू हुई थी, काफी अच्छा ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन भी मिलता है इस फार्मेसी बिजनेस में। तो हमने जो सोचा है कि आगे जाके भी हम इस बिजनेस को देखते, देखते रहेंगे कि किस तरीके से हमको ये फार्मेसी एक्सपेंशन करनी है। आज की तारीख में जो हमारी फार्मेसीज हैं वो खासकर हमारे हॉस्पिटल्स या क्लिनिक से जुड़े हुए हैं। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएँगे, अलग-अलग शहरों में बढ़ते जाएँगे, जैसे जैसे हम अलग-अलग प्रदेशों में देखते जाएँगे कि जनता को, पेशेंट्स को किस चीज की सबसे ज्यादा जरूरत है। आ, मेदांता में हम ये जरूर मानते हैं कि जो हेल्थ केयर है वो सिर्फ एक फार्मेसी से या एक टेक्नोलॉजी से नहीं दी जाती। हेल्थ केयर जो है वो एक डॉक्टर और पेशेंट का जो जुड़ाव है उसी से बनी रहती है। उसमें जो विश्वास आता है पेशेंट को डॉक्टर और हेल्थ केयर सिस्टम के ऊपर, वो सबसे महत्वपूर्ण है। तो उसी जो विश्वास को आगे ले जाने के लिए हमारी ये आशा होगी कि हम वो ज्यादा से ज्यादा मरीजों की सेवा करें। हम, हमारी ये आशा होगी कि सिर्फ हम ये नहीं चाहते कि मरीज हॉस्पिटल आए, लेकिन हम मरीज के घर के पास जाएँ, और ये जो डॉक्टर पेशेंट की जोड़ी बनाए रखने के साथ हम जितनी ज्यादा पेशेंट की सेवा कर सकते हैं, चाहे वो फार्मेसी सर्विसेज में हो, रिटेल फार्मेसी में या ऑनलाइन फार्मेसी, या फिर वो डायग्नोस्टिक सर्विसेज में हो, या फिर वो टेक्नोलॉजी के माध्यम से, जिसे हम कहते हैं टेली कंसल्टेशन, या जो आगे के भी टेक्नोलॉजीज आए हैं जिससे रिमोट केयर जिसे हम बोलते हैं, दूर से जो डॉक्टर पेशेंट को देख सकता है, ये सारे तरीके के इलाज, सारे तरीके, तरीके के जो बिजनेसेस हैं, हम इनको स्टडी करेंगे, इनका इवैल्यूएशन करेंगे। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण ये होगा कि पेशेंट के लिए क्या उचित है, मेदांता वही करेगा।
ओके पंकज जी, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। अच्छा लगा आपसे बातचीत करके, डॉक्टर तेहरान आपसे भी बातचीत करके बहुत अच्छा लगा और हमारी बहुत बहुत शुभकामनाएं, आगे आप इसी तरह से ग्रो करें और काफ़ी अच्छा एक्सपेंशन करें, उम्मीद करते हैं ये आगे ज़रूर हो रहा हुआ दिखेगा। बहुत बहुत शुक्रिया sir, thank you very much समय देने के लिए। खैर, ग्लोबल हेल्थ की लिस्टिंग हुई आज 25% के गेन के साथ, यानी कि अगर आपने पैसा लगाया तो होगा तो आपको आज पिचासी रुपये का गेन में फर्स्ट डे ही आपको मिल रहा होगा।